क्या कोई माँ इतनी बेरहम हो सकती है कि वह अपने कलेजे के टुकड़े का ही कत्ल कर दे? आप कहेंगे ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन कई बार इस तरह की घटनाएँ सामने आती हैं जब जन्म देने वाली माँ ही अपनी कोख का कत्ल कर देती है। उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले से माँ की ममता को शर्मसार कर देने वाला एक ऐसा ही मामला सामने आया है, जहाँ एक महिला अपने पति से लड़ाई के बाद डायन बन गई और उसने अपने दो महीने के बच्चे को जिंदा ही तालाब में फेंक दिया, जिससे उस मासूम की डूबने से मौत हो गई। हैरानी वाली बात यह है कि महिला ने इसके बाद सभी को एक मनगढ़ंत कहानी सुनाई कि कुछ लोग उसका बच्चा छीन कर भाग गए हैं, लेकिन सीसीटीवी कैमरे की वजह से इस पूरी घटना का खुलासा हो गया और पुलिस ने आरोपी मां को हिरासत में लिया और जब उससे सख्ती के साथ पूछताछ की गई तो उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया। दरअसल करीब एक साल पहले गुरफान ने अपनी बेटी चांदनी की शादी थाना नूरपुर के मोहल्ला मोरना निवासी सलीम के साथ की थी। सलीम दिल्ली में फूल डेकोरेटिंग का काम करता है। चांदनी अपने दो महीने के बेटे को लेकर पति सलीम से मिलने के लिए दिल्ली गई थी, जहां गुजारा भत्ता देने या तलाक देने की बात करते हुए पति सलीम से उसकी लड़ाई हो गई। पति सलीम ने चांदनी से कहा था कि अगर वह उसका बच्चा लौटा देगी तो वह उसे तलाक दे देगा, लेकिन चांदनी अपने पति द्वारा खर्च के लिए पैसे न देने से इतनी परेशान हो गई कि शनिवार को दिल्ली से लौटी और रात आठ बजे उसने अपने बेटे हुसैन को मेवानवाड़ा रोड पर ईदगाह गेट चौराहे के पास तालाब में फेंक दिया। फिर वह वापस अपने घर गई। जब परिजनों से उसने बच्चे के बारे में पूछा तो चांदनी ने बताया कि उसने अपने बच्चे को तालाब में फेंक दिया है। फिर रात नौ बजे उसकी दो बहनें और उसका भाई उसे लेकर तालाब पर पहुंचे और बच्चे के शव को तालाब से बाहर निकाला। बच्चे की मौत हो चुकी थी। मामा मौसी बच्चे के शव को उठाकर घर ले आई, लेकिन फिर भी चांदनी का गुस्सा शांत नहीं हुआ और उसने अपने बच्चे के शव को उठाकर झाड़ियों के पास कूड़े के ढेर में फेंक दिया और फिर घर से फरार हो गई। इस मामले की शिकायत दिल्ली में मौजूद चांदनी के पति सलीम को भी हुई और उसने पुलिस से इस मामले की शिकायत कर दी, जिसके बाद चांदनी के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर पुलिस ने उससे पूछताछ शुरू की और पूछताछ के दौरान महिला काफी देर तक पुलिस को गुमराह करती रही और बच्चे की हत्या करने से इनकार करती रही। उसने पुलिस को बताया कि जब वह दिल्ली से वापस लौट रही थी तो धामपुर के पास कुछ लोगों ने उसका बच्चा उससे छीन लिया और उसने तुरंत अपने पति और ससुराल वालों को इसकी जानकारी दी थी, लेकिन पुलिस को महिला की इस कहानी पर यकीन नहीं हुआ, इसलिए उन्होंने उसके दिल्ली से आने की जानकारी और रूट का पता लगाया। इसके बाद उन्होंने सीसीटीवी कैमरों को भी खंगाला, जिसमें चांदनी बच्चे के साथ जाती हुई दिखाई दी, लेकिन जब वह वापस लौट रही थी तो उसके हाथ में बच्चा नहीं था। पुलिस ने जब उससे सख्ती के साथ पूछताछ करनी शुरू की तो उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया और बताया कि हाँ, उसने ही अपने बच्चे को हुसैन को तालाब में डुबोकर मारा है। वहीं इस मामले में अब एसपी अभिषेक झा ने बताया कि महिला ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। पुलिस उससे आगे की पूछताछ में जुटी है कि उसने इतना बड़ा अपराध क्यों किया, इसके पीछे असल वजह क्या थी। इसके बाद महिला को जेल भेज दिया जाएगा।